अभी लगभग सबके खेत हार्वेस्टिंग होके खाली हो चुके हैं या होने वाले भी होंगे। अभी बहुत से खरपतवार हमारे खेत में ऐसे है कि ऊपर की तरफ उसकी पत्तियां जल जाती है, लेकिन नीचे की तरफ ज़मीन में उस खरपतवार की गांठ या जड़ें सही सलामत रहने से वह पानी मिलने पर फिर से जिंदा हो जाती है, जिसमें से एक मोथा यानी कि लव्हाळा भी है। यह एक ऐसा खरपतवार है जिसे कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। आज मैं आपको इस खरपतवार को जड़ से मिटाने का उपाय इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उपाय पहले से अंत तक ध्यान से सुनिए। आपने यह वीडियो यदि जल्दबाजी में देखा तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा और आधा अधूरा ज्ञान लेकर आप इसका छिड़काव करेंगे तो आपको इसका रिजल्ट भी नहीं मिलेगा। तो ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूलना। तो ज़्यादा देर न करते हुए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हैं AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। सबसे अहम बात, यह फॉर्मूला फसल में नहीं चलेगा क्योंकि यह नॉन सिलेक्टिव herbicide है। यह सब फसल खरपतवार को नष्ट करने की क्षमता रखता है तथा फसल में इसका इस्तेमाल ना करें, सावधान रहें। अब हम खरपतवार नाशक यानी herbicide के साथ क्या-क्या लेने वाले हैं यह पहले जानते हैं, फिर उसको हम एक-एक करके विस्तार से आपको डिटेल में बताएंगे। herbicide के लिए हम फॉस्फोरिक एसिड, घासलेट नहीं तो हम डीजल लेंगे, घासलेट अवेलेबल नहीं हुआ तो ग्लाइफोसेट नहीं तो mera 71, यूरिया और स्टिकर, यह सब हम herbicide के साथ लेने वाले हैं। अब इसमें वो फॉस्फोरिक एसिड क्यों लेना है यह अब जानते हैं। जब हमारे पानी का पीएच ज़्यादा होता है तो कोई भी दवाई हमारे खेत में काम नहीं करती है, तो ऐसे में पानी का पीएच करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसलिए हम सस्ते में फॉस्फोरिक एसिड का इस्तेमाल हम करेंगे। ऊपर से इसमें फास्फोरस होने से यह herbicide को जड़ों तक ले जाने की क्षमता रखता है, सहायता करता है। बाकी साइट्रिक एसिड नींबू से पीएच करने से अच्छा है कि आप फॉस्फोरिक एसिड से ही पीएच कर लो। अब बात घासलेट की, भाई हम सबको मालूम है कि घासलेट पानी में घुलनशील नहीं है, घासलेट पानी में घुलता ही नहीं है, वह पानी के ऊपर तैरता है, मतलब घासलेट तरल पदार्थ है। लेकिन जब हम पानी का पीएच करने के बाद घासलेट डालते हैं तो उसके बाद जब हम herbicide डालेंगे तो वह घासलेट के साथ ऐसी कोई रिएक्शन करता है या कुछ और बात होती है, ये मेरे को पता नहीं है, लेकिन herbicide का पावर 100% बढ़ जाता है और रिज़ल्ट भी बहुत बढ़िया आते हैं। अब कई जगह घासलेट मिलता नहीं है तब उसकी जगह आप डीजल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन डीजल से इतने अच्छे रिज़ल्ट नहीं मिलते हैं जितने कि आपके घा-, घासलेट से मिलते हैं। तो मिट्टी के तेल का ही आप इस्तेमाल करें तो अच्छा है। अब herbicide में आप ग्लाइफोसेट इस्तेमाल कर रहे हो तो आप सीधे वो पानी में डाल सकते हो। लेकिन अगर आप mera 71 इस्तेमाल कर रहे हो तो साइड में थोड़े पानी में उसका घोल तैयार कर लें और फिर हमारे टंकी में डालें। mera 71 Excel crop care company का आता है, जिसमें इकहत्तर प्रतिशत ग्लाइफोसेट होता है। बाकी यूरिया कम ज़्यादा लिया तो चलता है। यूरिया में नाइट्रोजन होने से वह सिर्फ पत्तियों को ख़त्म करने का काम करते हैं, करता है। और अंत में आपके पास कोई एक्सपायर हो चुका हुआ स्प्रेडर या स्टिकर है तो उसका इस्तेमाल यहाँ कर ले, जिससे आपको रिज़ल्ट भी आएंगे और हमारी दवाई भी ख़त्म हो जाएगी। अगर एक्सपायरी या स्प्रेडर या स्टिकर आपके पास नहीं है तो आप नया वाला भी स्प्रेडर या स्टिकर ले सकते हो। यह हुआ तरीका। तो अब हम इसके डोज के बारे में जानते हैं। पहले हम 20 लीटर पानी के लिए डोज बताएंगे। फॉस्फोरिक एसिड 20 लीटर पानी के लिए 50 मिली प्लस घासलेट या डीजल दोनों में से एक 150 मिली प्लस mera 71 100 ग्राम प्लस यूरिया 200 ग्राम प्लस स्टिकर। पुराना यानी एक्सपायर हो चुका होगा तो ज़्यादा डाले और नया हो तो उसके डोज के हिसाब से डालो। और अगर mera 71 की जगह आप ग्लाइफोसेट ले रहे हो तो वह 150 से 300 मिली तक आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हो। अब 200 लीटर पानी के लिए कितना इस्तेमाल करना है यह जानते हैं। फॉस्फोरिक एसिड 500 मिली प्लस घासलेट या डीजल दोनों में से एक डेढ़ लीटर प्लस mera 71 एक किलो प्लस यूरिया ढाई किलो प्लस स्टिकर कंपनी के डोज के अनुसार। इसमें बरमूडा ग्रास मतलब दुर्वा यानी हरल नष्ट नहीं होती है, उसके लिए अलग फार्मूला है। आप यदि उस फार्मूला को जानना चाहते हो तो इस वीडियो के लाइक हज़ार तक पहुंचा दो, आपको वीडियो ज़रूर मिल जाएगा। बाकी सब खरपतवारों के साथ मोथा यानी लवाड़ा को, लवाड़ा को ये बहुत अच्छे से कंट्रोल कर पाता है। इसके स्प्रेइंग के बाद मोथा की गांठ फूट, फूट जाने से यह मोथा फिर कभी नहीं उग पाता है। इसके रिज़ल्ट पाने के लिए सबसे अहम खेत में नमी होनी चाहिए। रिज़ल्ट आने में पाँच से सात दिन लगते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।